हाई एवरिवान आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ परत्दार मठ्री यानि की लेएर्ड मठ्री की रेसिपी आपने बहुत बार खाई होगी बहुत बार बनाई भी होगी पर जो आज में थारीका लेकर आए हूँ विर्कुल अलग है आज तक आपने ऐसी मठ्री ने बन होती है तो आई देख लेते हैं से कैसे बनाते हैं हाई अग्रिवान कैसे हैं आप लोग मैं गीता वर्मा गीता किनू रेस्पीज में एक बार फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ तो यहां पर सबसे पहले मैंने ओर्स ले लिया है ओर्स आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है अपनी डाइट में आपको शामिल करना चाहिए प्योंकि इसके अंदर होता है भरपूर मातरा में फाइबर और यह आपकी कोलिस्ट्रोल लेवल को भी कम करता है साथ ही होता है बहुत सारा प्रोटीन तो यह हैल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है मैंने एक कप यहां पर ओर्स ले लिया है जिसको मैं पीसने वाली हूं और इसका मैं पाउडर तयार कर लूँगी तो यहां पर जो हम मठरी बना रहे हैं आज बहुत जादा हेल्दी वे में बन मैं तो आज पही रेश्पी आज मैं आपके साथ शेयर कर रहे हूं तो यहां पर मैंने और्स को पीस लिया है इसका बारिक पाउडर तयार कर लिया है दिखाते हूं आपको किस तरीके से मैंने पीसा है तो यहां पर आपको बारिक पाउडर आपको तयार करना है जैसे आटा होता है वैसा ही मैंने यहां पर ओर्स का आटा तयार कर लिया है तो यह मैंने डाल लिया है इस बड़े बर्तन में अब मैं इसमें एड़ करूंगी मैदा TOTALLY OPTIONAL है मैदा नहीं यूज़ करना चाहते, बिल्कुल मत करिये, आठा यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूं 1 कップ गेहूं का आठा अगर आप मैदा यूज़ नहीं कर रहे, तो 2 कप गेहूं का आठा यूज़ कर सकते है'm पर मैं चाहती हूँ कि जो टेस्ट है वो बिलकुल मैदा की मठरी वाला आए तो इसलिए मैंने यहां पर 1 कप मैदा का इस्तिमाल किया है अब इसके अंदर मैं 1 4th कप ऑईल डालने वाली हूँ यहां पर मैं एक्स्ट्रा ओलिव ऑईल का इस्तिमाल कर रही हूँ थोड़ा सा म लमक एड़ कर देंगे टेस्ट के कॉर्डिंग और यह जो बचा हुआ तेल था वो भी मैं इसमें एड़ कर दूंगी अब सारी चीजों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो भी ओयल है वो मैदा और आटे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए इसे इस तरीके से दोनों हाथ से रब करते हुए मिक्स करेंगे इससे क्या होगा जितना भी ओयल होगा वो बराबर मिक्स होगा अब इसमें पानी एड़ करूंगी थोड़ा थोड़ा और यहां पर नॉर्मल पानी का मैं इस्तिमाल कर रही हूँ कोई गरम या ठंडा पानी नहीं है नॉर्मल जाएं मीडियम सॉफ्ट लगाना है बहुत ज्यादा चाहिए ज्यसे हम रोटी लगाते लाट लगाना है यहां फिंद्धा थोड़े पानी का इस्तिमाल कर रही थाकि आठा ज्यादा गील और नहीं जाए यहां पेidvan और सॉफ्ट प्राइय हैं तो यहां पेए पाइब स्уйत्प रोके आटा antesdeak अच्णला हूं किस तरहें करते ही जयर से इता इंपने की दिए मैड़ा शुवहत पर लूह जाता है तो इसे यह दिखिए हमारा जो मिक्षर है वो तयार होगे कुछ इस तरह का में ये मिक्षर तयार करना है इसे भी मैं साइट में रख देती हूं अब यहां पर जो डो है उसमें से मैं लोईया तोड़ने वाली हूं जैसे हम पराखे के लिए लोईया तोड़ते हैं रोटी से लोड़ने हमेर चाहिए और यहमारा पेडला चाहिए इस तरेके से मैं सारे पीड़ने में सारी तो आप हलका सा तेल लगा सकते हैं तो यहां पर मैंने इसे बिल्कुल बारिक बेल लिया है जितना मैं बारिक बेल सकती थी आपको दिखाती हूं किस तरह का बेला यह देखे बिल्कुल पतला बारिक बेलना है आपको मोटा नहीं होना चाहिए इस तरीके से सारे पेड़े में बेल के तयार करनेंगी तो यहां पर यह मेरे दूसरा भी तयार हो गया अब मैं क्या करूंगी एक रोटी लूँगी और इसके उपर इसे साटा लगाऊंगी अब इसके उपर दूसरी रोटी रखोंगी और इस तरीके से में पांच रोटी यह एक के उपर एक लगाती अब छिपका पानाड़ कि अब किले का बाइब के राटा सुटाई में उसकी tut ne कि में पानी पानी खिका दूंगे अब यह से में थोड़ा सा कर दोगी कि बहुत मोटे बीच में में से रहा पानला कर देमानी है और इसके इस तरीके से pieces काटेंगे और इसे मैं थोड़ा सा प्रेस कर दूँगी तो यह हमारे मठरी का पेड़ा तैयार हो गया है और यहाँ पर मैं पतली-पतली मठरी बना रही हूँ तो अगर आपको मोटी चाहिए तो आप थोड़े सी मोटी काट सकते हैं मैं आपको इसे बेल के दिखाती हूँ तो यहाँ पर यह देखे कितने अच्छी लेयर्स आई हैं इसके अंदर और इसे बिल्कुल हलके हलके हाथों से आपको प्रेस करना है अगर कहीं से एक खुल जाता है तो आप वहाँ पर पानी से चिपका सकते हैं तो इस तरीके से मैंसे बिल्कुल हलके हलके हाथों से प्रेस करूंगी ताकि इसके लेयर्स आपस में चिपके नहीं और बिल्कुल हलके हाथ से मैंसे बेल रहे हूं ज्यादा जो डालके बेलेंगे तो लेयर्स आपस में चिपक जाएंगी यहां पर मैंने इकाल आप यहां पर दिखी दूसरी में मैं प्री तैयार कर लोगे आप मैं कर दालूँगी तेल को हमें अच्छे से तेज गरं होने देना है औरुस्के लेयर्श में अर्टी जाओंगी गैस को हम low medium पे कर देंगे, जब एक पर तेल अच्छे से गरम हो जाए, गैस को low medium पे कर दें, क्योंकि मठ्री को हमें धीमी आज पे fry करना है, जब आप इसे धीमी आज पे fry करेंगे, तो यह बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी, अगर तेज पे fry करेंगे, तो यह soft हो और इसे मैं इस तरीके से fry कर लूँगी, गोर्डन ब्राउन होने तक, तो आप इसकी layers देख सकते हैं, अलगी नजर आ रहे हैं, बहुत अच्छी layers परतदार मठ्री बनी है, लेयर मठ्री बनी है, हमारी layers इसकी बहुत अच्छी से खुल के आई है, तो अब जो बाकी की बच मठ्री मठ्री को सब को बना है, मैं इसकी बहुत इसकी मैं होती है, होपने मठ्री बोगशा रहे हैं, हीड़्ा को खुल भी प्रोम Kentraps में जो के बनाध मोड़ी मोट बने 控च Reason to the आब तेख से बिसे साथ मत्री मंठ्री में इस सखतर बनती है, मत्रीς मां में ध्र मेंड़ा के मत्री कहीं अचिया है ओर बहुत जादा में खुसत बोग भी हां को यह तो भी टेस्टी और बहुत ज़ादा हेल्दी मठी है ये एक बार इस तरीके से ट्राइ करिएगा आपको बहुत ज़ादा पसंद आएगी और इसे एक महिने तक आप स्टोर करके रख सकते हैं बिल्कुल भी खराब नहीं होती है तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें कमें करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें फेस्बुक को लाइक करना बिल्कुल मत बिलेगा